स्वाँजी गाईज वेलकम बैक टू माई चैनल हर्पित ब्लॉक्स आई होप आप सभी लोग ठीक होंगे और आज की वीडियो में हम बात करेंगे स्पाउस ओपन वर्क पर्मेट के अपडेट के बारे में तो अगर आज की वीडियो की शर्बात करते हैं चोटी सी र्क्वेस्ट के साथ की अगर आप मेरी वीडियो तो डेली वेट करते हो देखते हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए क्योंकि मेरे जातर देखने वाले जो मेरे ब्यूर्ज है वो नौट सब्सक्राइब आले हैं सो आई र्क्वेस्ट यू की प्लीज सब्सक्राइब भी जरूर कीजिए बैल ऐकन को भी प्रेस कीजिए ठीक है जी तो करते हैं जी आज की बीडियो की बाद हमारी फर्स्ट जो टाइम लाइन है उसके साथ अगस्त 2000B विच अपलाई मतलब अगस्त 2000B की फाइल है यह ठीक है जी स्टमबर 2021 को इनको डॉक्यमेंट रॉक्वेस्ट आई थी इनकी जो बाइफ है उनके पेस्ट अब्स वगेरा वो उनके जो डॉक्यमेंट रॉक्वेस्ट आई थी और नवंबर 27.2021 को इनको जो है मतलब 27.2021 को जड़ी PPR है जो इशूस हो गई तो उसके बाद अजी बात करते हैं मेडिकल रॉक्वेस्ट की PPR तो आज एक ही देखने को मिली थी एंड मेडिकल रॉक्वेस्ट थी एक 27.01 की गॉट मेडिकल रॉक्वेस्ट फाइल थी जी इनके 28.01.2021 बहुत सारे लोग पूछते हैं जनवरी की फाइल पर कोई अपडेट आया है तो जे 28.01 मदलब 28.01 की को मदलब आल्मोस्ट आल्मोस्ट फर्वरी के बालों के लिए भी एक शुखबरी है क्योंकि 28.01 और फर्वरी के बीच कोई खास डिफरेंस नहीं है ठीक है जी बायोमेट्रिक था जी इनका 4 जनवरी डिड इमेल टू डैली Member for Family Reunion इनकी जो सबसे इच ही बात है इनकोने साथ की अपना जो पैटर्न था वह शेयर किया है इनकोने लिखा जो ए-मेल में की थी इनवने उसे में बीच में लिखा नेम अपना mention किया application number अपना जो है mention किया UCA number जो है अपना mention किया उसके बाद date of worth अपना and country of apply कहां से आपने अपनी file जो है वो lodge किया वो इन्होंने साथ mention किया file category कौन सी category में आप अपनी file लगाई है ठीक है जी उसके बाद family region story इन्होंने अपनी लिखी होगे कि मेरी wife मतलब जो इनकी और इनकी wife की जो भी condition होगी इन्होंने अपनी file मतलब email में mention की होगी आप भी अपनी जो है family reunion वाली story है ठीक है जी अपनी तरफ से जो request आप करना चाते हो वो अपनी तरफ से बना कर लिखो किसी को copy करने की विजाए मैं ही सजेस्ट करूंगा ठीक है उसके बाद इन्होंने अपना spouse name mention किया एंड उसके बाद इनको got medical request 23 November को है जो मिल गई मतलब hopefully इनको PPR भी बहुत जल्दी देखने को मिलेगी जो जब भी इनकी जो PPR मिली तो मैं आपके सामने जरूर लेकर आऊंगा ठीका जी तो यह थी जी PPR और medical request उसके साथ बात करते हैं medical update की December 2000 भी applied second time biometric थी जी इनकी upfront medical also upfront and after one year wait almost मतलब एक साल almost क्योंकि अभी November चल रहा है medical pass हुआ है इनका 23 November को when will I got PPR मतलब medical update हुआ है तो वही बात है कि आपकी file जो है वो pick होगी check होनी start होगी अगर आपकी file complex नहीं होगी ठीक है जी तो आपको PPR बहुत जल्दी मिल जाएगी उसके बाद एक और है जी 18 April 2021 को मतलब अप्रेल के जो बहुत सारे कमेंट्स आते हैं अप्रेल की file जो बहुत जानों ने लगाई हुई है ठीक है जी 18 April 2021 की file है बायमेट्रिक हुए है जी इनके 29 April अपडेट ऑन सेम टे नतीस अप्रेल को इन्हों ने अपने जो बायमेट्रिक थे वो करवाए उसके बाद medical upfront था जी इनका स्तंबर 2020 मतलब इनकी जो medical था इनको पहले ही करवा रखा था स्तंबर 2020 मतलब इनकी हो सकता है कि सेकंड टाइम हो फाइल मेडिकल पास हुआ जी इनका 29 नमबर मतलब आज ही इनका जो है जरू भी इनको दिखा सकूंँ सो यह थी जी आज की वीडियो पीपिर ज्यादा नहीं आई आएंगी जरूर आज सोंबर था फूली रात को जा कल को बहुत सारी वीपिर देखने को मिल सकती है ठीका जी फॉजिटिव रहो आएंगे वीज़े क्योंकि बैकलॉग जो है बैसी ने क्लियर करना स्टार्ट किया था चार दिन पहले बहुत सारी वीपिर जाने के चाहांस है जी वीडियो अच्छी लगी त तो चैनल को सब्सक्राइब जुरू करना शेयर जुरू करना मिलते हैं ही नेक्स्ट वीडियो में टेल एंड बाई बाई